कक्षा आठवी, कारेपत्रिका 14, तिथी 18 नवंबर 2020, सभी विध्यार्ति अपना नाम और अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखें आज हम पढ़ने वाले हैं विस्थापन अभीक्रिया अब तक हम जान चुके हैं कि कुछ धातूएं अधिक अभीक्रियाशील होती हैं तो कुछ धातूएं कम अभीक्रियाशील होती हैं और कुछ धातूएं तो किसी से भी अभीक्रियाशीलता के बारे में विस्थापन अभी क्रिया खलाब करें 100 ml के 5 बीकर लें और उन पर A, B, C, D और E चिन्धित करें प्रतेक बीकर में 50 ml जल लीजिए प्रतेक बीकर में दर्शायगय पदार्थों में से प्रतेक का एक चमक डाल कर खोलिए बीकर A इन बीकर को बिना छेड़े कुछ समय तक रहने दीजिए और अपने प्रेक्षन को लीजिए आप देखेंगे कि बीकर A में जिंक कॉपर सलफेट के विलियन में से कॉपर को विस्थापित कर देता है जिसकी वज़ा से कॉपर सलफेट का नीला रंग अद्रिश्य हो जाता है और बीकर के पैंदे पर कॉपर का भूरा पाउडर जमा हो गयाता है बीकर A कॉपर सलफेट C.U.S.O.4 में जब हम जिंक मिलाते हैं Z.N तो हमार को जिंक सलफेट Z.N.S.O.4 प्लस कॉपर C.U. मिलता है बीकर B में लो है यानि आईरन ने कॉपर सलफेट के विलियन में से कॉपर को विस्थापित कर दिया बीकर B कॉपर सलफेट में जब हमने लो हा F.E. मिलाया तो आईरन सलफेट F.E.S.O.4 और कॉपर हमें मिला हमने देखा कि बीकर Q.D.E में कोई अभिकरिया नई हुई जिसकी वजह से उनमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ यहानियम यह है कि केवल अधिक अभिकरिया सील्धातु कम अभी क्रियाशील धातु को उसके जलिये विल्यन में से विस्थापित कर सकती है लेकिन कम अभी क्रियाशील धातु अधिक अभी क्रियाशील धातु को विस्थापित नहीं कर सकती है प्रश्न एक कौपर विल्यन और कौपर का रंग कैसा क्या होता है कॉपर विल्यन का रंग नीला होता है और कॉपर का रंग भूरा होता है प्रश्न दो कॉपर जिंक के विल्यन में से जिंक को विस्थापित क्यों नहीं कर पाता है कॉपर जिंक के विल्यन में से जिंक को विस्थापित इसलिए नहीं कर पाता है क्यूंकि Zinc अधिक अभिक्रियशील धातू है और Copper कम अभिक्रियशील धातू है प्रश्नितीन Zinc, Iron, Copper को अभिक्रियशील ताकि घटे क्रम में व्यवस्थित करें सबसे पहले सबसे अधिक अभिक्रियशील Zinc उसके बाद Iron और सबसे कम अभिक्रियशील Copper Zn, Fe and Cu प्रश्न चार्ड क्या होता है जम एक लोहे की कील को Copper Sulfate के Willian में रख दें यदि हम एक लोहे की कील को Copper Sulfate के Willian में रख दें तो लोहा Copper Sulfate के Willian में से Copper को विस्थापित कर देता है क्योंकि लोहा जो है वो अधिक अभिक्रियशील धातू है Copper कम अभिक्रियशील धातू है प्रश्न पांच अभिक्रिया को पून कीजिए Zinc में हम क्या मिलाएंगे जिससे की Zinc Sulfate प्लस Copper हमें मिलेगा तो जि हम Zinc में Copper Sulfate को मिलाएंगे तो हमें Zinc Sulfate और Copper मिलेगा बच्चो कोविट के संधर्ब में उचित वेवार रखना बहुत जरूरी है आप सभी कोविट की लडाई में सुरक्षित रहने के लिए मास्क जरूर पहन तो बच्चो ये वरक्षीट यहां कम्पलीट होती है अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें अन्य विश्यो पर बने हमारे लेटेस वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और देखते रहे हमारा चैनल नॉलेज किंग्डम थैंक यू झाल